श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणीय अनंत श्री विभूषित परमाराध्य संत सद्गुरु Maharshi Mehi Paramhans ji Maharaj का प्रवचन। अन्दर की शान्ति ही शान्ति है। बंदौं गुरु पद कंज, कृपा सिंधु नर रूप हरि। महामोह तम पुन जासु वचन रवि कर निकर। प्यारे लोगों, इस नगर का नाम होशियारपुर है। यह होशियारों का शहर है। जिनका होश या चेत बहुत अच्छा है, ऐसे लोगों का यह शहर है। इनको क्या सिखलाना है, ये अपने चेते हैं। फिर जब हम लोगों से कुछ सुनना चाहते हैं तो कुछ सुनाना ही पड़ता है। आप देखते हैं, दिन होता है, रात होती है, फिर ऐसे ही उलटते पुलटते रविवार से शनिवार होता है, महीना होता है, फिर साल होता है। एक एक दिन गुजरते गुजरते समय बीत जाता है। इसी तरह अपने शरीर में बचपन, जवानी, बुढ़ापा और अंत में मृत्यु। मृत्यु के बाद क्या होगा? कहा गया है कि दुख सुख का भोग नरक स्वर्ग में होगा, फिर इस पृथ्वी पर भी आवेगा। यह पृथ्वी कर्म क्षेत्र है, यहाँ विषय भोग है। विषय भोग में संतुष्टि नहीं है, संतुष्टि नहीं तो शांति नहीं। परंतु शांति बाहर की चीज़ नहीं, अंदर की है। अन्दर की शान्ति ही शान्ति है। बाहर की कितनी भी शांति हो, वह अंदर की शांति के समान नहीं होती है। मतलब कि संसार में सुख दुख होते रहते हैं, असली शांति मिलती नहीं है। संत वही होते हैं जिनको शांति मिली होती है। शांति प्राप्त करने के लिए अंदर में देखने की कोशिश करो। अंदर देखना कैसे हो सकता है? आंख खोलकर देखो तो संसार है, आंख बंद कर देखो। आंख बंद करने पर भी बाहरी ख्याल रखेंगे तो शांति नहीं आवेगी। आंख बंद कर देखो, दिन में भी अंधकार, रात में भी अंधकार, अंधकार में भी शब्द होता है और प्रकाश में भी। अक्षरों में जो कहा जाता है वह वर्णात्मक शब्द है। राग रागिणी के शब्द वर्ण तथा ध्वनि युक्त होते हैं। केवल बाजे के शब्द ध्वन्यात्मक हैं।
स्कूल कॉलेजों में जहाँ तक शब्द के द्वारा पढ़ते हैं वह बाहर संसार के कामों में बहुत आता है, लेकिन अंतर में शांति नहीं आती। बाहरी ख्यालों को छोड़ कर देखो, अंधकार है। अंधकार का गुण अज्ञानता है। अज्ञानता में वही होता है जो गहरी नींद में, सुषुप्ति में होता है। फिर जग उठे तो चंचलता आ, आ, आ गई। इसलिए अपने अंदर में मन को समेट कर देखो। संत कबीर साहब ने कहा है, पसरा मना बटोर, मन को बटोर लो और राह बारी गुरुदेव ते पाइए, जन्म अनेक की अटक खोले। अभी गुरु नानक देव के वचन में पाठ होता था, खनिहु तीखी बालहु नीकी एतु मार्गी जाना। तलवार की धार का ख्याल करो, कितनी महीन होती है, बाल की नोक से भी महीन। इस तरह है जो अपने मन को सीधा करता है तो मन उस सीधेपन के कारण सीधा होता है। सीधा होता है तो इसका पसार चला जाता है। पसार कुछ भी नहीं रहे। विद्वान लोग जानते हैं, थोड़ा पढ़े लिखे लोग भी जानते हैं, बिंदु में कोई पसार नहीं रहता। दृष्टि योग से अंधकार में सिमटा होता है। किसी चीज़ को समेटो तो उसकी उधर गति होती है। अंधकार का उल्टा प्रकाश होता है, उस प्रकाश में ध्वनि होती है। कोई कहे कि नहीं होती है तो करके देखो शब्द होता है कि नहीं। शब्द में गुण है कि वह अपने उद्गम में खींचता है, जैसे चुंबक लोहे को खींचता है। सूरत के खींच जाने पर सूरत कहाँ तक खींचती है? जहाँ तक सूरत चेतन की गति है वहाँ तक जाती है। संतों ने कहा, अपने को अंधकार में समेटो, प्रकाश में जाओगे। प्रकाश का ज्ञान विषय का ज्ञान नहीं होगा, अपने का ज्ञान होगा। हम लोग मैं बोलते हैं, यह मैं क्या है जानते नहीं हैं। यह वर्णन करने योग्य नहीं है। यही आत्मा है, यह माइक नहीं है, निर्माइक है। इसका जिसको ज्ञान होता है परमात्मा का, उसको ज्ञान होता है। उससे जिसको प्रेम हो जाता है, बिछोड़ता नहीं है। ईश्वर में मिलकर ईश्वरमय हो जाता है। जो ईश्वर को पावे उसका ईश्वर से दो होना नहीं होता। जो ईश्वर को जान लेता है वह वही हो जाता है। जानत तुम्हाई तुम्हाई होई जाई, गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा है।
संतों ने यही बताया है कि साधन करो, यह बिना guru के नहीं होगा। guru से यत्न जानो, मन समेटो, इसमें उधर्व गति होती है। इतनी उधर्व गति होती है कि मनोलय होकर वासना का क्षय हो जाता है। हम लोग सभी कोई शांति खोजते हैं, लेकिन शांति का पता नहीं। केवल विद्या पढ़ने से शांति आएगी सो नहीं होगा। विद्या नहीं पढ़ो सो भी नहीं। विद्या पढ़ो, संतों के कहे अनुकूल चलो। जिनको संतों के वचन में विश्वास नहीं है, श्रद्धा नहीं है, उनके हृदय में कभी शांति नहीं आवेगी। इसलिए हम लोग संतों की वाणी को पढ़ते हैं, guru के बताए अनुकूल यथा योग्य चलते हैं और विश्वास करते हैं कभी न कभी शांति मिलेगी। साधना करते करते इसकी अनुभूति भी होती है। जो नादानुसंधान करते हैं उनका मनोलय होता है, लेकिन पहले यह नहीं होता है। पहले मोटा मोटा ध्यान करो, फिर बिंदु ध्यान करो, फिर नादानुसंधान करो, जिसमें सब लय हो जाता है। वे परमात्मा अमूर्त हैं, किसी भी रूप में मानो, सभी में वे अमूर्त परमात्मा हैं। जो सबसे श्रेष्ठ हैं उसमें मानो। मेरे ख्याल में guru से श्रेष्ठ और कोई नहीं, इसलिए श्री राम को guru, श्री कृष्ण को guru, बिना guru के कोई नहीं। गुरु नानक देव ने कहा है, सूचे भार साचु समावे बिरले सूचाचारी। ऐसे लोग बहुत नहीं होते हैं, कम होते हैं। पवित्रता के लिए मत्स्य मांस का खाना बंद करो। खान पान को प्रथम संहारो, तब रस रस सब अवगुण मारो। खान पान को भी संभालना चाहिए और साधु संतों के बताए रास्ते पर भी चलना चाहिए। जो झूठ बोलता है, चोरी करता है, नशा का सेवन करता है, हिंसा करता है और व्यभिचार करता है, ऐसा करने से मन में बहुत मैल उत्पन्न होती है। जो योग्य guru में विश्वास करता है, उनके बताए अनुकूल चलता है, झूठ नहीं बोलता है, चोरी नहीं करता है, नशा का सेवन नहीं करता है, हिंसा नहीं करता है, व्यभिचार नहीं करता है, उनके मन की मैल दूर हो जाती है। यही जो हम लोगों ने guru से सीखा है, सुना दिया। यह होशियारपुर है, इसमें सबको होशियार होना चाहिए। मेरा आशीर्वचन है कि आप सब लोग पवित्र हो जाएं और साधन भजन करें। परम पूज्य गुरुदेव का यह pravachan पंजाब राज्य के होशियारपुर नगर में दिनांक 18/10/1977 ईस्वी को रात्रिकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सद्गुरु महाराज की जय।